हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, welcome to our channel KGF junction. तो बच्चों, आज time and work की आज PART 4 में हम आपके सामने हैं। इससे पहले मैंने इसकी 3 क्लासेस में आपको इसके एग्जांपल्स और 16 ए की एक्सरसाइज कराई है। अगर आपने वो बेसिक वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर दिए गए आई बटन पर जाके आप पहले उस वीडियो को देखिए, उससे आपको जो PART 4 है और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा। और जैसे कि बच्चों आप सभी को पता है कि SSC GD constable 2021 की भर्तियों की जो है नोटिफिकेशन आ चुकी है। फॉर्म भरने की आपको 50 दिन मिले हैं और अगर आप ये मानते हो कि उसके बाद भी अगर 2 महीने बाद पेपर होता है तो कम से कम 100 दिन आप सबके पास हैं कि आप उस 100 दिनों के अंदर में अपने बेसिक को बहुत अच्छे तरीके से इंप्रूव कर सकते हो। और सभी को पता है कि R S Aggarwal एक मैथ की जानी मानी बुक है जिससे आपका बेसिक और मीडियम लेवल बहुत अच्छे तरह से स्ट्रांग होता है। तो आइए बच्चों, बिना किसी देरी के अपनी आज की क्लास शुरू करते हैं। तो बच्चों, इससे पहले मैंने आप सभी का 16A तक की एक्सरसाइज कंप्लीट करा दी थी। आज हम सीखेंगे बच्चों 16B में 16B के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जो बच्चों को कुछ डाउट्स हैं उन क्वेश्चन को आज हम कवर करेंगे अपनी इस वीडियो में। तो वीडियो को बच्चों एंड तक देखिए, ठीक है। तो सबसे पहले एक सिंपल सा क्वेश्चन एक्सरसाइज जो कि मैं शुरू करा रहा हूँ, तो एक जो पहला क्वेश्चन सिंपल सा मैं ले लूँ कि जिन बच्चों को बिल्कुल भी बेसिक नहीं पता वो थोड़ा बहुत यहाँ से भी देख के समझ सके। पहला क्वेश्चन क्या है बच्चों, 42 व्यक्ति किसी कार्य को 15 दिन में समाप्त कर सकते हैं, तो 30 व्यक्ति इस कार्य को कितने दिन में कर सकते हैं। तो ये बच्चों मैंने आपको एम डी एच वाले फॉर्मूले से भी सिखा रखा है, ठीक है। तो इस सवाल में तो कुछ है नहीं। देखिए सर, हम अब डायरेक्ट करते हैं। अगर 15 व्यक्ति 42 दिन में करते हैं तो 30 व्यक्ति इस काम को कितने दिन में करेंगे। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि देखिए जब ऐसे बराबर हो तो आमने सामने कर सकता है। तो 15 कम 15, 15 दूनी 30, और 2 से काटा तो कितना आ गया 21। मतलब जो 30 व्यक्ति थे उस काम को 21 दिन में कर देंगे, ठीक है बच्चों। तो ये तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था। अब इसके बाद सेकंड क्वेश्चन भी ऐसा है, थर्ड क्वेश्चन जिसमें बच्चों को दिक्कत आई है, हम थोड़ा सा उस क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं, ठीक है। देखिए स्क्रीन पे आपके थर्ड क्वेश्चन है, उसको ध्यान से देखिए। तो बच्चों थर्ड क्वेश्चन ये आपको दिखाई दे रहा होगा, क्या कह रहा है इसमें कि एक ए एक गड्ढे को, ठीक है ना, एक पिट है उसको एक घंटे में खोदता है और उसी आकार का एक और गड्ढा बी खोदता है सवा घंटे में। अब ऐसे 72 गड्ढे खोदने के लिए ए और बी मिलकर 8 घंटे प्रतिदिन कार्य कर रहे हैं, तो कार्य कितने दिनों में समाप्त होगा, ठीक है बच्चों। अब क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। ए एक गड्ढे खोद रहा है एक घंटे में और बी उसी गड्ढे खोद रहा है सवा घंटे में। अब बच्चे यहाँ तो ऐसे लिख देते हैं कि चलो ठीक है, ए खोद रहा है एक घंटे में, मतलब 1 आवर में, अब बी सवा घंटे में, तो बच्चों को ये पता ही नहीं कि सवा घंटा होता क्या है, ठीक है बच्चों। तो सवा घंटा होता है 1 घंटा 15 मिनट। अब वो 1 घंटे 15 मिनट को लेके कैसे, तो इससे अच्छा है कि आप इसे 1 घंटा ना लिख के देखिए, 1 घंटे को क्या कहते हैं, 60 मिनट। क्या कहते हैं बच्चों, साठ मिनट। क्वेश्चन नंबर थर्ड कर रहे हैं हम, ठीक है, बी एक्सरसाइज का। तो ए एक गड्ढे को साठ मिनट में खोदता है और बी उसी गड्ढे को सवा घंटे, मतलब एक घंटा पंद्रह मिनट मीन्स पिछहत्तर मिनट में खोदता है। अब देखिए यहाँ पे हमने घंटे को मिनट में चेंज कर दिया है, ठीक है। सबसे पहले हमारा काम क्या है, एलसीएम निकालना। आप सेवेंटी फाइव के टेबल पढ़ोगे, ठीक है, कितना आंसर आएगा थ्री हंड्रेड, ठीक है ना, ठीक है ना। एलसीएम कितना आएगा थ्री हंड्रेड, क्योंकि पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ और पचहत्तर चौके तीन सौ, ठीक है। तो एलसीएम कितना है तीन सौ। अब देखिए साठ पंजे तीन सौ और पचहत्तर चौके तीन सौ। अब उसने क्या कहा है कि ऐसे बहत्तर गड्ढे खोदने के लिए ए और बी मिलकर, तो पहले हम ये तो पता लगा लें कि वो एक गड्ढा कितने देर में खोदते हैं। तो देखिए ध्यान से, अब निकालते हैं ए और बी। तो ए और बी एक गड्ढा खोदेंगे थ्री हंड्रेड और देखिए पाँच काम इसका और चार काम इसका, तो मतलब तीन सौ बटे नौ। अब देखिए मिनट है, क्योंकि हमने यहाँ पे मिनट लिखा था इसलिए ये आंसर किसमें आया बच्चों, मिनट में निकल के आया। बच्चे इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं, अगर यहाँ पे घंटे होगा तो घंटे में आंसर आएगा, मिनट होगा तो मिनट में आंसर आएगा। मतलब ये एक गड्ढा इतने मिनट में खोद देते हैं, लेकिन क्वेश्चन तो घंटे में दे रखा है, तो हम इसको किसमें चेंज कर देंगे, घंटे में। और आपको पता है कि मिनट को घंटे में चेंज करने के लिए क्या करते हैं बच्चों, अगर आप इसको यहाँ पर डिवाइड करना चाहते हो तो कर लो, थ्री से कट जाएगा और थ्री से देना, ठीक है। तो हंड्रेड अपॉन थ्री मिनट, और सबको पता है कि मिनट को घंटे में कन्वर्ट करने के लिए साठ से डिवाइड करते हैं, तो हमने यहाँ कर दिया सिक्सटी से डिवाइड। अब ये आंसर आ गया हमारा आवर में, ठीक है ना। मतलब एक गड्ढा वो इतनी देर में खोद देते हैं। अब आप मुझे बताइए ऐसे कितने गड्ढे खोदने हैं, तो बहत्तर गड्ढे खोदने हैं। तो एक गड्ढा इतने देर में खुद रहा है तो बहत्तर गड्ढे कितने देर में खोदेंगे, यहाँ पे आप सेवेंटी टू से मल्टीप्लाई कर दोगे। तो बच्चों कुछ बात समझ में आ रही है, ठीक है, कि ये जो हमारा निकला है ये एक गड्ढे का टाइम निकला है, ठीक है ना, कि ये एक गड्ढा सौ बटे तीन मिनट में, तो बहत्तर गड्ढे, तो बहत्तर से हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिए, ठीक है। अब देखिए अगर आप करते हैं इससे काट लिए, ठीक है ना। अब देखिए छः थी अठारह और अठारह चौके बहत्तर, मतलब चार धाम चालीस घंटे में। अब इस क्वेश्चन को बेटा मैं शॉर्ट में भी कराऊंगा आपको, ठीक है ना। इस गड्ढे को वो चालीस घंटे में खोद सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पे देखो उन्होंने एक नियम ला दिया है, उसने कह रहा है कि ए और बी मिलकर आठ घंटे प्रतिदिन काम करते हैं। कहने का मतलब क्या है कि ए और बी मिलके उन बहत्तर गड्ढों को चालीस घंटे में खोद देंगे, तो आंसर तो चालीस घंटे है, लेकिन उसने ये बात कह दी है कि वो एक दिन में सिर्फ आठ ही घंटे काम करेंगे। तो अब बताइए काम कितने दिन में खत्म होगा, तो क्वेश्चन कोई दिक्कत नहीं भाई, टोटल चालीस घंटे में काम कर रहे हैं और एक दिन में सिर्फ आठ ही घंटे काम कर रहे हैं, तो आठ से डिवाइड कर देंगे तो इसका मतलब काम जो है पाँच दिन में हो जाएगा कंप्लीट। तो बात समझ में आई बच्चों आपको? देखिए क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, मैं कहता हूं कि मैं एक खाई को चौबीस घंटे में खोद दूंगा, ठीक है ना। मैंने क्या बोल दिया कि भाई कोई भी बंदा है वो एक खाई को चौबीस घंटे में खोदता है, तो आंसर तो चौबीस घंटे है, लेकिन किसने एक बात ये बोल दी कि भाई तुम एक दिन में सिर्फ छह घंटे काम करोगे, तो अब बताओ खाई को खोदने में कितने दिन लगेंगे। तो सीधी सी बात है भाई, अगर मैं एक दिन में सिर्फ छः घंटा काम करूंगा तो मैं चौबीस को छः से डिवाइड कर दूंगा, तो छः चौक चौबीस, मतलब वही काम मैं कितने दिन में कर पाऊंगा, चार दिन में।
तो समझे बच्चों, अगर घंटे पूछे तो 24 घंटे, लेकिन जब वो नियम ला दे कि भाई एक दिन में सिर्फ 6 घंटे काम करोगे, तो एक दिन में 6 घंटे, दूसरे दिन 6 घंटे, तीसरे दिन 6 घंटे और चौथे दिन 6 घंटे, टोटल काम हो गया 24 घंटे। तो इस तरह से हम डिवाइड कर उसका आंसर ले आते हैं। तो ये बच्चों आपको बात समझ में आ गई है। तो इस तरीके से लॉन्ग मेथड से सवाल होगा, ठीक है। तो इसको जो है आप नोट डाउन कर लीजिए। अब देखिए बच्चों, आपको इस क्वेश्चन का बेस तो समझ में आ ही गया। अब देखिए दोबारा से अगर मैं इस क्वेश्चन को आपको समझाऊं एक छोटे से, होगा उसी तरीके से, लेकिन हम कैसे सवाल को थोड़ा सा जल्दी कर सकते हैं। अब देखिए ये हमने निकाल लिया था, अब मुझे निकालना था कि ए और बी मिलकर ऐसे 72 गड्ढे कितने घंटे में खोद, कितने दिन में खोद देंगे। अब देखिए पहले तो ये 300 अपॉन में 9, ये इतने मिनट आंसर आ गया कि इतने मिनट में गड्ढे को खोद देंगे, क्योंकि ये भी मिनट में था और ये मिनट में था, तो आंसर निकल के आ गया भाई कि इतने मिनट में गड्ढे को खोद देंगे। लेकिन क्योंकि क्वेश्चन घंटे में है तो हम घंटे में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, 60 से डिवाइड कर देंगे। अभी मैं सॉल्व नहीं करना, पहले सारा एक साथ लिख के रख लो। अब इतनी देर में एक गड्ढा खुद रहा है, गड्ढे खोदने कितने हैं 72, तो 72 गड्ढे खोदने के लिए उसके 72 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब इसके बाद ओवरऑल हमारा आंसर निकल जाएगा कि भाई इतने गड्ढे में एक गड-, वो जो गड्ढा है खुद जाएगा, 72 गड्ढे खुद जाएंगे। अब एक दिन में कितने घंटे काम करना है, सिर्फ 8 घंटे। तो आपको पता है कि इसको कन्वर्ट करके हमारा आंसर आया था 40 घंटे, तो उसको भी तो आपने 8 से डिवाइड किया था, तो हम यहाँ पे भी जो है ये हमारा आंसर आया तो इसी को 8 से डिवाइड कर देंगे। कहने का मतलब यह है कि अलग अलग बार बार कैलकुलेशन करने से अच्छा है कि एक ही जगह सारी कैलकुलेशन लिख लो और फिर सवाल खत्म, ठीक है। तो देखिए काट देंगे, देखिए देखिए आठ नहीं बहत्तर, बहत्तर से बहत्तर पूरा कट गया, और देखिए 0 से 0 कट गया, और छः पंजे तीस, मतलब काम जो है 5 दिन में ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको ये बात समझ में नहीं आई तो जो मैंने पिछले जो, जो इसके पीछे जस्ट जो सॉल्यूशन कराया पहले उसको ध्यान से देखिए, उसके बाद आपको ये बात बहुत आसानी से खुद भी समझ में आ जाएगी, ठीक है बच्चों। तो आप बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन का फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, वो बच्चों ने बहुत आसानी से कर लिया। सिक्स्थ क्वेश्चन में कुछ बच्चों का डाउट आया बच्चों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, कह रहा है ए किसी कार्य का 2/5 भाग 10 दिन में और बी उसी कार्य का 1/3 भाग 5 दिन में पूरा कर सकता है। तो मैंने आपको ये क्वेश्चन पीछे भी दिखाया था एग्जाम्पल्स में, एक बार मैं दोबारा से बता दे रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए ए किसी काम का कह रहा है 2/5 भाग कितने दिन में करता है बच्चों, 10 दिन में, और बी उसी काम का 1/3 भाग, ठीक है ना, का का मतलब मल्टीप्लाई, कितने दिन में करता है, 5 दिन में, ठीक है ना। बी उसी काम का 1/3 भाग 5 दिन में करता है। तो मैंने आपको कहा था कि यहाँ से आप टोटल वर्क निकाल लिया कीजिए। अब देखिए मैंने कहा था जब बीच में बराबर हो तो सामने सामने कर सकता है। देखिए 2 से कट गया, 2 5 जा 10 और 5 डिवाइड में है तो यहाँ पे आएगा मल्टीप्लाई में, मतलब पचम पच्चीस, मतलब ए उस काम को कितने दिन में कर रहा है बच्चों, 25 दिन में। अब ऐसे बी का निकालते तो एक से तो कटने के बाद आएगा 3 पंजे 15, और बी उसी काम को कर रहा है बच्चों 15 दिन में। उसने क्या पूछा है कि दोनों मिलकर कितने दिन में कर देंगे, तो इसके तो हमने ट्रिक भी रखी है कि जब भी दोनों को मिलकर निकालना तो ऊपर गुणा नीचे जमा, तो ऊपर दोनों गुणा कर दी 25 मल्टीप्लाई 15 अपॉन में दोनों की जमा, तो कितना होगा बच्चों 40। देखते ध्यान से तो 5 से कट जाएगा, 5 3 जब फिफ्टीन, फाइव एट जा फोर्टी, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आएगा बच्चों, सेवेंटी फाइव अपॉन में एट, ठीक है। और अगर बटे में देखा तो कोई दिक्कत नहीं है, आठ नहीं बहत्तर, नौ सही तीन बटे आठ, ठीक है, इतने दिन में काम खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर है, ठीक है बच्चों, इसको नोट डाउन कीजिए। Next question, question number seven. Seven बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन पता नहीं बच्चों को अक्सर इसमें दिक्कत क्यों हो रही है। क्या कह रहा है क्वेश्चन में, ए किसी काम को नौ घंटे प्रतिदिन करके सात दिन में समाप्त करता है और बी उसी काम को सात घंटे प्रतिदिन करके छः दिन में। बच्चों को यहाँ पे ये दिक्कत हो गई कि यार कहीं पे नौ घंटे सिर्फ घंटे दिया होता था और कहीं पे दिन दिया होता था, लेकिन यहाँ पर दोनों दे दिया, तो दिक्कत की बात क्या है बच्चों, अभी तो हमने इसको सॉल्व करा था। देखिए ध्यान से, ए ए किसी काम को नौ घंटे करता है और कितने दिन में करता है बच्चों, सात, है ना, सेवन डेज में करता है। तो आप खुद बताओ, अगर पर डे नौ घंटे काम कर रहा है तो सात दिन में कितना काम करेगा, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री। तो इस तरीके से इसका आंसर निकालना, ठीक है बच्चों। तो ठीक है, तो ए काम करता है सिक्सटी थ्री आवर में, ठीक है ना, और बी, बी का उसने क्या कहा कि सात घंटे प्रतिदिन काम करता है और छह दिन तक काम करता है, तो सात छिंग बयालीस, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, मतलब बी उसी काम को करता है फोर्टी टू आवर्स में, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा काम क्या है, इनका एलसीएम निकालना। आप देखिए सिक्सटी थ्री और फोर्टी टू का एलसीएम, बड़ी संख्या यह है, सिक्सटी थ्री टू जो होता है वन ट्वेंटी सिक्स। अब मान लो आपको ये भी चीज़ समझ में नहीं आई, ठीक है, तो मैंने पहले भी कहा था बच्चों कि अगर बड़ी संख्याओं का नहीं आता तो आप देखिए ये तिरसठ है और ये बयालीस है, मुझे पता दोनों ही सेवन के टेबल में आता है, ठीक है, सात निम तिरसठ और सात छिंग बयालीस, ठीक है। फिर थ्री से कर लिया, थ्री थ्री से नाइन, थ्री टू जा, आगे बच्चों बात सुने। तो इस तरीके से भी आप जो है इसका एलसीएम निकाल सकते हैं। और फिर मैंने कहा था कि गुणा करने की जरूरत नहीं है, आप इसी को उठा के यहाँ पुट कर दो, इससे भी आपका एलसीएम आ सकता है। लेकिन चलिए कोई नहीं, सिंपल था। अब देखिए सिक्सटी थ्री टू जा वन ट्वेंटी सिक्स और फोर्टी टू थ्री जा वन ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। तो बस इनका काम निकल गया। अब हमें क्या निकालना है कि दोनों मिलकर यदि इतने घंटे काम करे, आठ सही दो बट्टे पाँच घंटे प्रतिदिन काम करे, तो काम कितने दिनों में समाप्त होगा दोनों मिलकर। तो पहले तो मैं निकाल तो लूँ कि दोनों मिलकर काम को कितने दिन में खत्म करेंगे। तो दोनों मिलकर ध्यान से देखिए, वन ट्वेंटी सिक्स अपॉन में क्या होगा, टू और थ्री फाइव। तो दोनों मिलकर इतने घंटे में काम खत्म कर देंगे। तो आंसर तो, तो यही होता, लेकिन उसने क्या बात कह दी है कि दोनों मिलकर आठ से ही दो बटे पाँच घंटे प्रतिदिन काम कर रहे हैं, मतलब दोनों मिलकर आठ घंटे कुछ मिनट पर डे काम कर रहे हैं। तो भाई मैंने आपको सिखाया था कि देखिए अब उसने क्या कहा है कि दोनों मिलकर पर डे आठ सही दो बटे पाँच, ये दिया बच्चों, हाँ। तो देखिए पाँच बटे चालीस और दो बयालीस बटे पाँच, मतलब दोनों मिलकर पर डे सिर्फ इतने घंटे काम कर रहे हैं। अब पूछ रहा है कि बताइए काम कितने दिनों में समाप्त होगा। तो मैंने क्या कहा था आपको बच्चों, देखिए वन ट्वेंटी सिक्स अपॉन में फाइव, इतने घंटे में तो वो काम को कर दे रहे हैं, लेकिन उसने बोला कि पर डे सिर्फ वो इतने घंटे काम कर रहे हैं, तो इससे क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो क्या हो जाएगा फोर्टी टू अपॉन में फाइव, या तो उस फाइव को ऊपर ले आओ, ये यहाँ यहीं पर रख दो, ठीक है, फाइव को आप ऊपर ले जाइए, ठीक है। अब देखिए फाइव से फाइव कट गया और अभी मैंने दिया बयालीस दिया एक सौ छब्बीस, मतलब काम जो है तीन दिन में समाप्त हो जाएगा। ये बटे में लिखा है, इससे बच्चों घबराना मत। देखिए अगर आप पाँच से काटोगे तो पाँच अट्ठे चालीस, एट पॉइंट समथिंग, कहने का मतलब क्या है कि ये पर डे आठ घंटे कुछ मिनट काम कर रहे हैं, और जब भी हमारे पास टोटल घंटे हो और पर, पर डे के घंटे काम दे तो उसको उससे डिवाइड करके आंसर आ जाता है, ठीक है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको चीज़ें ईजिली समझ में आ रही होंगी, इसको नोट डाउन कीजिए। अब बच्चों इसका नाइन्थ क्वेश्चन, आप जैसे परसेंटेज वाली चीज़ों को, बटे वाली चीज़ों को देखते हो ना, आप अक्सर बहुत डर जाते हो, ठीक है ना। आपको क्या लगता है कि क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल सिंपल देते, हर टाइम ऐसा नहीं होता है। कंपटीशन बच्चों एक अलग लेवल पे आ चुका है, ठीक है ना। तो सवाल को थोड़ा समझने की कोशिश क्या कीजिए, ठीक है। तो क्या कह रहा है बच्चों, ए किसी काम को बारह दिन में समाप्त कर सकता है, ठीक है ना। भाई ए एक बंदा है, वो किसी काम को ट्वेल्व डेज में फिनिश करता है। अब क्या कहा है कि बी ए से सात पर, आ, सा, आ, सिक्सटी परसेंट ज़्यादा दक्ष है, ज़्यादा केपेबल है। जो बी है वो ए से सिक्सटी परसेंट ज़्यादा केपेबल है। तो मतलब अगर मैं इनका रेशियो निकालूं ए और बी की कैपेबिलिटी का, तो ठीक है, देखिए उसने कहा है कि बी जो है ए से साठ परसेंट ज़्यादा है, तो मैंने सिंपल से लैंग्वेज में ऐसे लिख दिया। आप देखिए अगर ये कटता तो काट दीजिए, इससे कट गया, ये आ गया फाइव रेशियो एट। इतनी बात समझ में आ गई। ये क्या आ गया बच्चों, इनकी कैपेसिटी का रेशियो। क्या आ गया इनकी कैपेसिटी का रेशियो, कि मतलब ए की कैपेसिटी पाँच है और बी की कैपेसिटी आठ है। अब देखिए उसने क्या कहा है कि बी इस काम को कितने दिनों में समाप्त करेगा, मतलब उसने पूछा है कि बी कितने दिनों में काम को फिनिश करेगा। अगर आपको टोटल वर्क मिल जाए तो बी की कैपेसिटी तो आपको पता ही है, और टोटल वर्क निकालने का मैंने फॉर्मूला आपको बताया था, ठीक है ना। मैंने आपको सिखाया भी था बच्चों लास्ट क्लास में, वहां पे हमने क्या सीखा था कि अगर कैपेसिटी, जब हम कैपेसिटी के मल्टीप्लाई करते हैं बच्चों टाइम से, तो क्या निकल के आता है, टोटल वर्क। ये मैंने आपको पहले भी समझा चुका हूं, क्या निकल के आता है बच्चों, टोटल वर्क। अब देखिए कैपेसिटी, अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमें ए का दे रखा है कि ए काम को बारह दिन में खत्म कर रहा है और ए की कैपेसिटी कितनी है, पाँच। मतलब भाई अगर पाँच की कैपेसिटी से बारह दिन तक काम करता रहेगा तो कितना काम होगा, बारह पंजे साठ। बताइए ये बात समझ में आई नहीं आपको? भाई ए बारह दिन में काम खत्म कर रहा है और उसकी कैपेसिटी पाँच की है, मतलब एक दिन में पाँच कर रहा है, तो भाई जब एक दिन में पाँच काम कर रहा है तो बारह पंजे टोटल काम कितना होगा, साठ। अब उसने क्या पूछा क्वेश्चन में, उसने ये पूछा है कि बी इसी काम को कितने दिन में समाप्त करेगा, तो बस क्वेश्चन खत्म है, ठीक है ना। तो क्या पूछा, टाइम पूछा बी का, तो वो कैसे नहीं रहा, टोटल वर्क कितना बच्चों, साठ। अगर भाई ए ने साठ काम किया तो बी भी तो साठ ही काम करेगा, और कितनी कैपेसिटी से काम करेगा, आठ की कैपेसिटी से। और जब एट से आप सिक्सटी को डिवाइड करोगे तो आठ सत्ते छप्पन, सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है, मतलब वो साढ़े सात दिन में काम को खत्म कर देगा, ठीक है ना बच्चों। तो इसको क्वेश्चन को नोट डाउन कीजिए। आपको ये बात समझ में आ रही है? देखिए ध्यान से, ए ने उस काम को बारह दिन में करा और बी ने उस काम को साढ़े सात दिन में। भाई बी की कैपेसिटी ज़्यादा है तो टाइम कम लेगा नहीं लेगा, और ए की कैपेसिटी कम है तो ए टाइम ज़्यादा लेगा, ठीक है। हमने ये तो सीखा था कि कैपेसिटी टाइम का उल्टा होता है, ठीक है बच्चों। तो इसको नोट डाउन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन आपकी स्क्रीन पर है। क्या कहा है बच्चों, बी किसी कार्य को एक निश्चित, एक सर्टेन टाइम में करता है और कह रहा है इसके थ्री बाय फोर्थ टाइम में, इसके तीन बटे चार समय में ए इससे आधा काम करता है। तो उसने पूछा यदि दोनों मिलकर इस कार्य को अठारह दिन में समाप्त कर दे तो बी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे दोनों का मिला के टाइम दिया हुआ है कि दोनों मिलके काम को अठारह दिन में कर दे रहे हैं, कि दोनों मिलके काम को कितने दिन में कर दे रहे हैं, अठारह दिन में कर दे रहे हैं। अगर मुझे यहाँ पर ए और बी की कैपेसिटी मिल जाए तो क्वेश्चन खत्म है। अभी पिछला क्वेश्चन ऐसे तो करा बच्चों हमने कि अगर हमें कैपेसिटी मिल जाए तो कैपेसिटी वो रही, टाइम ये रहा, टोटल वर्क निकल के आ जाएगा। फिर वो चाहे ए का पूछे, फिर चाहे वो बी का पूछे। तो देखिए पता सबको सब कुछ है, लेकिन क्वेश्चन में कुछ क्या होती है कि कुछ क्वेश्चन में हल्की फुल्के जो वर्डिंग को आगे पीछे कर देता है और उससे बच्चे के लिए क्वेश्चन डिफिकल्ट हो जाता है। समझे बच्चों? तो ध्यान से देखते हैं क्या कह रहा है। ए किसी काम को एक सर्टेन टाइम में करता है, कोई निश्चित टाइम में, हमें नहीं पता टाइम का। कह रहा है लेकिन इसके तीन बटे चार समय में, मतलब बी ने जो भी टाइम लिया था उसके तीन बटे चार समय में ए इससे आधा काम करता है, ठीक है ना। इसके तीन बटे चार टाइम में ए इसका आधा काम करता है। पहले मैं सिखा रहा हूँ मैथमेटिकली, फिर मैं सिखाऊंगा आपको कि वर्बली आप इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो देखिए कह रहा है बी के तीन बटे चार समय में ए इसका आधा काम करता है, तो कोई दिक्कत नहीं, हमें बी और ए मिल गया, यहां से इसका रेशियो आराम से निकल सकता है, ठीक है बच्चों। देखिए सामने सामने कट जाएगा, ये कट जाएगा, दो दूनी चार। अब देखिए बी यहाँ पे मल्टीप्लाई में है तो बी आ जाएगा डिवाइड में, तो क्या बन गया ए अपॉन बी और थ्री अपॉन टू तो था ही। मतलब ध्यान से देखिए ए और बी, ठीक है बच्चों, इनकी कैपेसिटी का रेशियो बनानी हो ना, तो इनकी कैपेसिटी का रेशियो बन गया थ्री रेशियो टू। कुछ बात सुनाई, देखिए ए के सामने तीन है और बी के सामने दो है, तो ए और बी की कैपेसिटी रेशियो है थ्री रेशियो टू। अब उसने क्या कहा है कि बताइए बी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा। तो क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। अब देखिए ए और बी काम को टोटल मिले कर रहे हैं अठारह दिन में, ठीक है, और दोनों की मिलाई कैपेसिटी कितनी है, तीन और दो पाँच। तो बच्चों पाँच की कैपेसिटी में अठारह दिन तक काम करते रहेंगे तो टोटल काम कितना होगा, अठारह पंजे नब्बे, तो टोटल वर्क है बच्चों नाइन्टी। अब देखिए, अच्छा बच्चों ये ना यहाँ पे ये टाइम का रेशियो था, ठीक है, किसका था ये, टाइम का रेशियो। क्यों, उसने क्या था ना कि बी के तीन बटे चार समय में ए इसका आधा काम करता है, तो ये टाइम का रेशियो था। तो टाइम का रेशियो ये था, तो कैपेसिटी का हम खुद बना लेंगे दो रेशियो तीन। हालांकि कैपेसिटी पाँच होगी तब भी देखो दो और तीन पाँच ही होते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो टोटल काम निकल गया नाइन्टी। अब उसने पूछा है कि बी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा, तो बी का पूछा है, तो बस क्वेश्चन खत्म है। टोटल वर्क कितना है नाइन्टी और बी की कैपेसिटी कितनी है तीन, तो नाइन्टी को तीन से डिवाइड करेंगे तो कितना आंसर आएगा बच्चों, थर्टी, ठीक है ना, मतलब तीस दिन में काम को खत्म कर देगा। अभी तक बच्चों आपको ये बात तो समझ में आ गई होगी ना। देखिए हमने दो फॉर्मूले में अभी तक डिस्कस किया है, ठीक है ना, उन दो फॉर्मूलों को आपको समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। कि पहला फॉर्मूला क्या है कि जब हम कैपेसिटी के मल्टीप्लाई टाइम में कर रहे हैं तो क्या निकल के आ रहा है, टोटल वर्क, मतलब कुल कार्य, ठीक है ना। जब हम अपनी क्षमता की मल्टीप्लाई समय में कर रहे हैं तो क्या निकल के आ रहा है, कुल काम कितना है। लेकिन अगर वो गलती से पूछ रहा टाइम बताओ, क्या पूछता है टाइम, वो टाइम पूछा नहीं पूछ रहा, तो हम क्या करते हैं उसी टोटल वर्क को अगर हम कैपेसिटी से डिवाइड कर देंगे तो क्या टाइम निकल के नहीं आएगा। मैंने वही तो करा है, उसने बी का टाइम पूछा था भाई, तो टोटल वर्क ऊपर और अपॉन में कैपेसिटी, तो ठीक है। मैं उम्मीद तो इन दोनों फॉर्मूलों को आप लिख भी लीजिएगा, ठीक है, वरना मैं जब बोलता हूँ तो बोलते बोलते भी ज़्यादातर चीज़ें बच्चों लिख लिया, ठीक है। मैंने कहा अभी तो हम बच्चे स्टार्टिंग में कर रहे हैं इसलिए बहुत आराम आराम से कर रहे हैं, जब हम सेकंड थर्ड टाइम में कर रहे हैं ना तो उस टाइम तो बेटा क्वेश्चन को उड़ाएंगे सीधा, ठीक है। तो इसको नोट डाउन कीजिए। अब इसके बाद बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह, क्वेश्चन बहुत छोटा है लेकिन बच्चे इसमें कह रहे हैं कि उनको दिक्कत हो रही है, ठीक है। तो देखिए एक बार मैं दोबारा से बता रहा हूँ ग्यारह क्वेश्चन, हालांकि मैं क्वेश्चन मैंने एक बार पहले भी डिटेल में समझाया था। क्या कह रहा है बच्चों ग्यारह क्वेश्चन में, ए बी से काम करने की तिगुनी क्षमता, ठीक है ना, मतलब थ्राइस केपेबल है, थ्राइस थ्री टाइम्स, है ना। तो ध्यान से देखिए बच्चों, ए, तो आज मैं इस सवाल को थोड़ा सा और छोटे तरीके से कराऊंगा, ठीक है। उसने कहा है कि ए में बी से काम करने की तिगुनी क्षमता है, ठीक है, उससे थ्राइस केपेबल है। तो अगर इसका ये एक है तो ये इसका तिगुना, मतलब यहाँ पे तीन होगा नहीं होगा, मतलब ए की कैपेसिटी हो गई तीन और बी की कैपेसिटी हो गई एक। तो मैंने आपको सिखा भी रखा है कि टाइम कैपेसिटी का उल्टा होता है, ठीक ना। तो अगर कैपेसिटी ये है तो टाइम हो जाएगा एक अनुपात तीन, यही तो होगा बच्चों। अब उसने कहा है कि कोई काम पूरा करने में बी से साठ दिन कम लेता है ए, तो सही बात है भाई, जब ए की कैपेसिटी ज़्यादा है तो टाइम तो कम ही लेगा, तो वो ले रहा है साठ दिन कम और हमारा कितने दिन कम ले रहा है, दो दिन कम, क्योंकि देखिए यहाँ पे एक तीन आएगा, ठीक है, तो दो ही दिन तो कम लेगा, तो कितना आ गया तीस, कितना आ गया बच्चों तीस, ठीक है ना। तो उसने पूछा है बताओ बी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा, तो क्वेश्चन खत्म है, बी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा। तो हमें क्या चाहिए, टोटल वर्क चाहिए। अगर मैं टोटल वर्क को, मैं यहाँ पे लिख भी दे रहा हूँ कि बी का निकालना टाइम, तो टोटल वर्क को अगर बी की कैपेसिटी से डिवाइड कर दूंगा तो आंसर आ जाएगा। आप देखिए बच्चों क्या है कि देखिए इसने कहा है कि ए ना दो दिन कम ले रहा था, तो मैंने जो काटा तीस आया, तो इसी तीस के ना आप यहाँ मल्टीप्लाई कर दो तो तीस दिया नब्बे, तो ये समझो कि टोटल वर्क कितना हो गया नब्बे। मैंने समझाया था उसी टाइम की अगर मैं ए की कैपेसिटी में गुणा कर दूंगा तो टोटल वर्क निकलेगा। अब टोटल वर्क कितना होगा नब्बे, तो मतलब नब्बे, और बी की कैपेसिटी कितनी है एक, तो एक को और नाइन्टी से डिवाइड करोगे तो बी उसी काम को नब्बे दिन में कर पाएगा, ठीक है बच्चों। तो बी का दिन पूछा, ठीक है, तो जो है बी उस काम को नब्बे दिन में कर पाएगा, ठीक है, इसको नोट डाउन कीजिए। बारहवां क्वेश्चन सिंपल सा है, तीनों का वर्क दे रखा है और पूछा तीनों मिलकर काम को कितने दिन में करेंगे, वो आप आराम से कर दोगे, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरहवा, ठीक है ना, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है, ए किसी काम को अठारह दिन में, देख ठीक है, क्या कह रहा है, ए किसी काम को एटीन डेज में करता है और बी उसी काम को कर लेता है बारह डेज, मतलब ट्वेल्व डेज में। और कह रहा है ए बी सी तीनों मिलकर, मतलब ए बी और सी तीनों मिलकर उस काम को चार दिन में करते हैं। बात सही भी है भाई, जब ए अकेला अठारह में कर रहा है, बी अकेला बारह में कर रहा है, तो तीनों मिलकर करेंगे तो दिन कम लेंगे नहीं लेंगे, ये तो सीधी सी बात है। तो उसने पूछा बताओ कि सी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा, सी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा। तो कोई दिक्कत नहीं, सबसे पहला काम क्या हमारा, एलसीएम निकालना। अब देखिए सबसे बड़ी संख्या क्या है, अठारह। अब देखिए अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस इसमें भी आता है और छत्तीस इसमें, मीन्स थर्टी सिक्स। तो एलसीएम कितना होगा बच्चों, छत्तीस, ठीक ना। मैंने कहा आप डायरेक्ट बिना लिखे हुए आराम से वर्बली माइंड में उसको कैलकुलेट कीजिए, ठीक है। अब देखिए अठारह दूनी छत्तीस, बारह तिया छत्तीस और चार निम छत्तीस। इतनी बात समझ में आ गई बच्चों आपको, इतनी बात समझ में आई नहीं? अब ध्यान से देखिए उसने क्या पूछा है कि सी, ठीक ना, उसने क्या कहा है कि सी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा। तो मुझे अगर सी की कैपेसिटी मिल जाए तो क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। और सी की कैपेसिटी कैसे मिलेगी, आप खुद देखिए ए बी सी तीनों की कैपेसिटी है नौ। ये जो हमारा आता है बच्चों, ये कैपेसिटी तो आती है। अब देखिए ए की कैपेसिटी है दो, बी की कैपेसिटी है तीन और तीनों की मिलाकर है नौ। अब आप खुद देखो कि ए और बी दोनों की मिलाई कितनी है पाँच और तीनों की मिलाई कितनी है नौ। तो नौ में से पाँच हटा दिया तो सी की कैपेसिटी चार होगी नहीं होगी बच्चों। तो कुछ बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो बस उसने पूछा है कि सी अकेला इस काम को कितने दिन में खत्म करेगा। तो अब देखिए अगर सी का निकालना है तो टोटल कितना होगा, छत्तीस हो गया, ठीक है। और सी की कैपेसिटी निकली कैसे, इन तीनों ही कैपेसिटी में से अगर मैं इन दोनों की कैपेसिटी को माइनस कर दूंगा, तीन और दो पाँच को, तो छत्तीस बटे में चार, ठीक है ना, और चार से काट दिया तो चार निम छत्तीस, मतलब सी अकेला काम को नौ दिन में ख़त्म कर देगा। ये मैंने आप ही के लिखा है बच्चों, वरना बात नॉर्मली सी भी समझ में आ रही है कि तीनों की कैपेसिटी मिला कितनी है नौ, और नौ तीनों की है और इन दोनों की मिला के है पाँच, तो नौ में से पाँच गया तो चार, तो सी की कैपेसिटी कितनी होगी चार। तो सी को छत्तीस काम खत्म करना है चार ही कैपेसिटी से, तो चार से डिवाइड कर देंगे तो काम नौ दिन में खत्म हो जाएगा, ठीक है। नौ दिन हो चाहे नौ घंटे जो भी हो उसमें काम खत्म हो जाएगा। तो समझे बच्चों आप बात को, ठीक है। तो इसको नोट डाउन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। फोर्टीन क्वेश्चन भी सिंपल है, आराम से कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन मैं हाल ही के पहले भी सिखा चुका हूँ, लेकिन अगर दोबारा से आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है बच्चों। ध्यान से देखिए क्या कह रहा है, ए और बी किसी काम को थर्टी सिक्स डेज में, बी और सी उसी काम को चौबीस दिनों में, और सी और ए उसी काम को अठारह दिन में कर सकते हैं, ठीक है ना। तो तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, तो मैंने आपको सिखाया भी था कि एलसीएम निकालिए फट से, ठीक है ना। देखिए छत्तीस है तो छत्तीस इसमें आता है लेकिन इसमें नहीं आता, छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर तीनों में आता है, सेवेंटी टू तीनों में आता नहीं था। देखिए तो छत्तीस दूनी बहत्तर, चौबीस तिया बहत्तर और अठारह चौक बहत्तर।
अब हम इस सवाल को ऐसे ख़त्म करते हैं कि अब बहत्तर और बटे में चार और तीन सात और दो नौ। लेकिन मैंने आपको पहले भी सिखाया था कि जब हम इन तीनों को जोड़ रहे हैं, तीनों कैपेसिटी को, तो कहीं ना कहीं ये भी तो डबल डबल टाइम जुड़ रहा है सब कुछ, ये सब डबल डबल टाइम जुड़ रहा है, नहीं जुड़ा, कहीं पे आ रहा है ये, इसका मतलब ये देखो two A plus two B और प्लस टू सी। तो मैंने कहा था आपको इसके लिए हमें क्या करना है कि जो भी टोटल वर्क है उसका भी आप दुगना कर दीजिए। कहा था नहीं कहा था बच्चों को कि अगर यहाँ पे डबल हो रहा है तो काम का भी डबल कर दीजिए, यहाँ पे ट्रिपल हो रहा है तो काम का भी ट्रिपल कर दीजिए, बस क्वेश्चन खत्म है। तो क्या आप, आप इनकी तीनों कैपेसिटी को जोड़ दो, four plus three plus two, और ये निकल जाएगा आपका A plus B plus C का। ठीक है बच्चों, तो ठीक है आप देखते हैं, देखो चार और तीन सात, सात और दो नौ, नौ से काट दिया नौ अट्ठे बहत्तर। ठीक है, ऐसे भी काट लीजिए, ठीक है ना। ठीक है बच्चों, अगर आपको बात समझ में नहीं आई है तो देखिए मैंने चार और तीन सात और दो नौ, मैं नौ को ऐसे लिख सकता, ठीक है, तो ऐसे लिख दीजिए, कोई दिक्कत थोड़ी ना। फिर नौ से काट दिया नौ अट्ठे बहत्तर और आठ दूनी सोलह, मतलब ए और बी मिलकर जो है सोलह दिन में काम खत्म कर देंगे। ठीक है बच्चों, तो आपको बात समझ में आ रही है, फटाफट से नोट डाउन कीजिए, आगे बढ़ते हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन भी बच्चों सेम टू सेम इसी की तरह है। वहाँ ये पूछ, पूछा उसने ए अकेला इस काम को कितने दिन में खत्म खत्म करेगा। तो आपको पता है ए बी सी में से अगर बी और सी का काम घटा दोगे तो ए का काम निकल जाएगा, बात खत्म, ठीक है ना। अब ये क्वेश्चन देखिए बच्चों, क्या लिखा है, ए और बी किसी काम को पाँच दिन में। अब देखिए ए और बी किसी काम को पाँच दिन में करते हैं। आगे उसने कहा है बी और सी इसको सात दिन में, बी और सी इसको सात दिन में, और सी और ए, सी और ए जो है इसी काम को चार दिन में करते हैं। कितने दिन में करते हैं? चार दिन में। अब इसने यहाँ पे ये नहीं पूछा कि तीनों मिलकर कितने दिन में कर रहे हैं या ए बी या सी कौन कितने दिन में कर रहा है। उसने ये पूछा है बच्चों कि इनमें से कौन सा अकेला काम को सबसे कम टाइम मिलेगा, ठीक है, सबसे कम टाइम में। अब देखिए बच्चों उसने क्या पूछा है कि सबसे कम टाइम में काम को कौन ख़त्म करेगा। तो एक तरीका तो वही जिसे कहते हैं सिंपल वाला कि तीनों का एलसीएम निकालो, फिर तीनों का निकालो और फिर वहाँ से पहले ए बी को घटाओ तो बी मिलेगा, ए बी सी तीनों का अलग अलग काम निकालो और तब जाके पता चलेगा, ठीक है। तो वो है सिंपल ज़िंदगी, ठीक है। हम कौन सी ज़िंदगी से काम करेंगे? हम काम करेंगे मेंटोस ज़िंदगी से, ठीक है बच्चों। अब देखिए उसने क्या पूछा है कि सबसे कम टाइम कौन लेगा। तो ध्यान से देखिए बच्चों, ध्यान से घूर घूर के देखो। अब देखिए सबसे कम टाइम वाले दिन कौन कौन से है, एक तो पाँच दिन और एक चार दिन। अब अगर ध्यान से देखो तो इन दोनों में कौन सा नंबर कॉमन है, कौन से डिजिट कॉमन है, कौन सा अल्फाबेट कॉमन है, तो आप कहोगे इसमें और इसमें क्या कॉमन है, ए। क्या कॉमन है बच्चों, ए। मतलब सबसे कम टाइम में काम कौन कर देगा, ए। तो यही है बच्चों मेंटोस जिंदगी, ठीक है, जहां पे बिना किसी सवाल को कैलकुलेट करे हम ऐसे आंसर निकाल सकते हैं। अगर मेरी बात पर भरोसा नहीं है बच्चों तो वैसे भी कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। चलो इसने सबसे कम टाइम पूछा था, हम ये भी निकालते हैं कि सबसे ज़्यादा टाइम में कौन करेगा, ठीक है ना, सबसे ज़्यादा टाइम में। अब देखिए, आप पकड़ लो जो ज़्यादा टाइम वाले हैं। ज़्यादा टाइम वाले कौन कौन से हैं? ज़्यादा टाइम वाले आपके देखो सर 7 दिन और ये 5 दिन। अब इन दोनों में कौन सा कॉमन है? तो इन दोनों में कॉमन कौन सा बच्चों? बी। क्या कॉमन बच्चों? बी। इसका मतलब सबसे ज़्यादा टाइम कौन लेगा? बी। तो ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से भी सवालों के आंसर निकलते हैं। हमें सवालों को देखना पड़ता है कि सवाल किस तरीके से पूछा गया और उसी तरीके से हम उसका जवाब करते हैं। तो बच्चों आज हमने सिक्सटीन बी की आधी एक्सरसाइज आपके साथ कर ली है। इसके जो आधी एक्सरसाइज के सवाल जो बचे हुए हैं वो आपको सबको ट्राई करना है। जो हमारी नेक्स्ट और लास्ट वीडियो होगी उसमें मैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपके डाउट्स उन सभी को कंबाइन करके अपनी नेक्स्ट क्लास में सिखाऊंगा। तो बच्चों अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ बच्चों मैं आपको बता, बता दूं कि आप सबको पता है कि जीडी कांस्टेबल की वैकेंसी निकल चुकी है और बच्चों को पोस्ट प्रेफरेंस में बहुत सी दिक्कत आ रही है। अगर आपको भी वही दिक्कत आ रही है तो मैंने उस पर भी एक वीडियो बना दी है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उसको देख सकते हैं। तो ठीक है बच्चों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए और इसको अपना अधिक से अधिक प्यार दीजिए। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।